हेलो बच्चों, मैं हूं आयुषी मैम, आपकी केमिस्ट्री एजुकेटर। और जैसा कि आप सभी लोग class 12 के बोर्ड्स एग्जाम से पहले आने वाले प्रैक्टिकल एग्जाम्स और मैक्सिमम बच्चों को डर है कि मैम प्रैक्टिकल्स में कैसे हम परफॉर्म करेंगे, कैसे हम लोग फुल मार्क्स लेकर आएंगे 30 आउट ऑफ 30, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को मैं बताना चाहूंगी कि बहुत ईजी होता है और मैक्सिमम बच्चों को यहाँ पे पूरे यानी कि फ्री के नंबर मिलने के पूरे पूरे चांसेस है। जरूरत है कुछ बातों की ध्यान रखने की। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं आपके वाइवा की, आजकल जो आपके वाइवास होते हैं वो रिटन फॉर्म में भी होते हैं, ओरल फॉर्म में भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताने जाऊंगी कुछ ऐसे टाइप के क्वेश्चंस जो डेफिनेटली आपके प्रैक्टिकल में आएंगे और आप सभी लोगों को इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करके तो बिल्कुल ही जाना होगा, राइट। अगर मैं बात करूं केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल की तो मैक्सिमम क्वेश्चंस जो होते हैं आपके टाइप ऑफ प्रैक्टिकल्स या तो वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस पे या फिर salt analysis पे या फिर हो सकता है वो आप लोगों के करिकुलम से रिलेटेड क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आप लोगों के पेपर में आने की या आप लोग के वाइवा में पूछा जाने की चांसेस है वो ये है कि आप लोग को पता होना चाहिए कि एसिडिक और बेसिक रेडिकल्स क्या है, राइट। सो याद करके जाइएगा एसिडिक रेडिकल्स के एग्जाम्पल, बेसिक रेडिकल्स के एग्जाम्पल, और इसके बाद इसी से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से एसिडिक रेडिकल्स को सेपरेट आउट करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए आप लोग इस्तेमाल करते हैं डाइल्यूट H2SO4 का, और किसके लिए करते हैं आप लोग कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 का। इसके साथ एक क्वेश्चन यहाँ पे ये भी बन सकता है कि डाइल्यूट H2SO4 का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, डाइल्यूट HCl का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता है जब आप लोग salt analysis कर रहे हैं या फिर एसिडिक रेडिकल्स का डिटेक्शन कर रहे हैं, राइट। इसके बाद बच्चों अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन बन सकते हैं टेस्ट से। टेस्ट आपको एक्सप्लेन करना है किसके लिए टेस्ट किया जा रहा है, जैसे कि ब्राउन रिंग टेस्ट बहुत ही ज्यादा फेमस क्वेश्चन है वाइवा का, तो डेफिनेटली इसको करके जाइएगा। Chromyl chloride test, flame test, और स्पेसिफिकली वो टेस्ट जो आपके करिकुलम से रिलेटेड है वो वाले टेस्ट आपके वाइवा में पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस है। इसके बाद बच्चों अगर मैं बात करूं तो क्वेश्चन बन सकता है वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस से। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है what is qualitative analysis, basically it is your identification of your ions in the given sample. Question volumetric से बन सकता है, कैलकुलेशन बेस्ड आपसे पूछा जा सकता है कि स्ट्रेंथ कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला है, मोलारिटी का क्या फॉर्मूला है, तो आप लोगों को ये बेसिक फॉर्मुलेज भी आने चाहिए। और इसके बाद सबसे आखिरी अगर मैं बात करूं फोर्थ टाइप का क्वेश्चन, अगर आप इनमें से कोई भी क्वेश्चन में बाय चांस अगर ओरल वाइवा में आंसर नहीं कर पाते तो एग्जामिनर पूछेगा आपका फेवरेट चैप्टर कौन सा है, राइट। सो ध्यान रखना वहां पे अपने फेवरेट चैप्टर, चाहे वो आपका इनऑर्गेनिक का है, चाहे वो ऑर्गेनिक का है, चाहे वो फिजिकल का है, आप लोग वहां पे वो चैप्टर का नाम देंगे जो आपका सबसे स्ट्रॉन्ग है और उस चैप्टर से आपके कोई भी क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ सकता है, राइट। सो डरना नहीं है आप सभी लोगों को, आई थिंक सभी लोगों को अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है। प्रैक्टिकल में आपका बिहेवियर इंपॉर्टेंट है, आप कैसे काम कर रहे हैं लैब में और आप लोगों की अप्रोच क्या है एग्जामिनर के सामने, plus your file should be perfect. अगर आप ये सब कुछ करेक्टली करते हैं तो आप लोग को बिल्कुल 30 आउट ऑफ 30 मिल सकते हैं in your practical examination, right. अगर आप लोग चाहते हैं एक डिटेल वीडियो में लेकर आऊं प्रैक्टिकल्स के ऊपर तो जरूर कमेंट करके बच्चों बताइएगा। तब तक के लिए मेक श्योर करिए जो क्वेश्चंस मैंने आपको बताए इनको प्रिपेयर करके जाइए। Stay tuned with adda247 school और मैं आप लोग के लिए लेकर आऊंगी और भी wonderful sessions. All the best बच्चों एंड लाइक द सेशन।